जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit academy पे। पिछली वीडियो में हम लोगों ने काउंटिंग ऑफ फिगर में ट्रायंगल के तीन टाइप्स कर लिए थे, ठीक है। अगर आप लोगों ने अभी तक वो नहीं देखा है तो वो वीडियो जाकर के देख लीजिए। इस बार हम लोग चौथे टाइप में अपने इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं उस पर बात करेंगे, ठीक है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है बच्चों का, यहाँ से काफ़ी डाउट होते हैं। आप लोग बहुत पेशेंस के साथ इसे देखेंगे तो मैं बहुत ही आसान तरीके से इसे आपको समझा दूंगा, ठीक है। देखिए, तो हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें देखिए, जब भी आपको इस तरह से ट्रायंगल दिखे, इस तरह से फिगर दिखे, तो आपको क्या करना है, सबसे पहला वही स्टेप करना है जो मैंने आपको बताया है। यहाँ पे आपने काउंटिंग लिखनी है और काउंटिंग हमेशा वन से शुरू करनी है, ठीक है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना कि काउंटिंग वन से ही शुरू करनी है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हमने एक हो गया, फिर इस वाले गैप में दो, फिर तीन, ये चार, ठीक है। यहां तक आई होप आप लोगों ने बहुत ध्यान से समझ लिया होगा। आपने काउंटिंग लिख देनी है चार तक, ठीक है। अब इसी नंबर्स को वर्टिकली लिख लो आप ऊपर से नीचे तक, एक, दो, तीन, चार। ये स्टेप्स है, बहुत ध्यान से इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे आप, बहुत आसानी से सीख जाएंगे, ठीक है। यहां तक आपने लिख लिया। अब देखिए अगले स्टेप में क्या करेंगे, इस वन को तो एज इट इज यहाँ पे वन लिखिए आप, ठीक है, वन लिख लिया। उसके बाद इन्हें इस वन को टू के साथ क्रॉस ऐड करेंगे हम लोग, क्या करेंगे, ऐड करेंगे, प्लस करेंगे, ठीक है। तो टू और वन मिलकर के ये थ्री, और जो रिजल्ट आया थ्री उसको हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, थ्री आ गया। फिर क्रॉस ऐड करेंगे, इस थ्री को ऐड करेंगे इस थ्री के साथ, तो थ्री और थ्री मिलकर के ये बन गया सिक्स, ठीक है। अब इस सिक्स को क्रॉस ऐड करेंगे हम लोग फोर के साथ, तो सिक्स प्लस फोर ये हमारा टेन हो गया, ठीक है ना। अब ये एक स्टेप कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम इन सबको ऐड कर लेंगे, ठीक है। इनको ऐड करते हैं तो ये वन प्लस थ्री ये फोर हो गया, फोर और सिक्स टेन और फिर टेन तो मिलकर के ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी बन गया, ठीक है। प्लस अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ हमारा आंसर। अब नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या करना है, बहुत ध्यान से देखिएगा। अगले स्टेप में क्या करेंगे, ये इस तरह से जैसे ही लिख लेंगे, जो सबसे नीचे वाला नंबर है यहां से काटना शुरू करेंगे आप, ठीक है। पहले कट लगाएंगे, फिर अगले एक स्टेप ऊपर जाएंगे, यहां राइट का साइन लगाएंगे, फिर एक जाएंगे, फिर कट करेंगे, फिर राइट करेंगे, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, जिस जिस नंबर पे राइट का साइन लगा हुआ है उन सबको ऐड कर लेना है, ठीक है। तो कौन कौन से नंबर पे राइट का साइन है, छह और एक ये, तो छह और एक मिलकर के सात हो गए, उस सात को यहाँ पे हम लोग ऐड कर लेंगे, तो सेवन को ऐड कर लिया, तो टोटल कितना बन गया, ट्वेंटी प्लस सेवन, तो ट्वेंटी सेवन। तो इस फिगर का जो आंसर होने वाला है, टोटल ट्रायंगल जो हो गया, टोटल ट्रायंगल की जो संख्या नंबर्स होंगे वो कितने आ जाएंगे हमारे, ट्वेंटी सेवन आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप ये आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर नहीं आया तो एक छोटा सा क्वेश्चन मैं और तीन का लेकर के बता देता हूं, या इसी को रिपीट कर दूंगा, इसको मैं एक बार और फिर से बता देता हूं। देखिए एक को ये छोटा सा क्वेश्चन मैंने और ले लिया, मैं यही डायग्राम बना देता हूँ, ठीक है। एक ये रहा हमारा, ठीक है, और एक ये ले लेते हैं। देखिए मैं आपको बस स्टेप सिखाना चाह रहा हूं एक बार, ठीक है। ये रहा। अब देखिए क्या मैंने स्टेप बताया आपको। सबसे पहला काम क्या करोगे आप, काउंटिंग लिख लीजिए, वन टू थ्री। दूसरे स्टेप में क्या करना है आपको, इसको वर्टिकली लिख लीजिए, वन टू और थ्री, लिख लिया ना वर्टिकली। अब उसके बाद थर्ड स्टेप में क्या करना है, इसको एज इट इज वन को तो यहां लिखो, फिर क्रॉस ऐड करके यहां लिख दो वन प्लस टू थ्री, और फिर क्रॉस ऐड करके थ्री प्लस थ्री सिक्स। अब इन सबको ऐड कर लीजिए चौथे स्टेप में, छह तीन नौ एक दस, दस यहां से आ गया। अब प्लस, ये आंसर नहीं होना है, अगले स्टेप में राइट और क्रॉस वाला काम करना है आपको। पहले वाले पे देखिए इस चीज का ध्यान देना, शुरू करते ही नीचे से पहले को ही क्रॉस लगाना है आपको, क्रॉस फिर राइट, ये क्रॉस, ठीक है ना। तो राइट किस पे लगा हुआ है, तीन पे, तो तीन इस पे ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, दस और तीन मिलकर के ये थर्टीन बन गया, तेरह। तो इस वाले फिगर में टोटल ट्रायंगल कितने हो गए, टोटल ट्रायंगल हमारे आ गए थर्टीन, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछा जाता है बार बार, ये स्टार और हार्ट स्टार का क्वेश्चन है। इसमें देखते हैं कितने त्रिभुज बन रहे हैं, ठीक है। अगर ये इस तरह से दो ट्रायंगल की हेल्प से इस तरह से बना हुआ है तो इसमें कितने त्रिभुज बनेंगे उसको हम बताते हैं आपको। सबसे पहले ये कॉर्नर पे देखिए कितने त्रिभुज बन रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छह, छह त्रिभुज तो आपके ये बन गए, ये कॉर्नर वाले, प्लस देखिए ये कंप्लीट त्रिभुज पे जाते हैं, एक ये वाला कंप्लीट बन रहा है, ठीक है, प्लस एक ये वाला कंप्लीट बन रहा है, तो दो कंप्लीट बन रहे हैं, तो टोटल कितने बनेंगे, आठ त्रिभुज बनेंगे, ठीक है ना। तो ऑप्शन चार जो है, फोर्थ जो ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। टोटल त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी, ठीक। अब अगर ये क्वेश्चन हार्ट स्टार टाइप का है, इस टाइप का है, तो इसमें कितने त्रिभुज बनेंगे उसके देख लेते हैं, ठीक है। एक दो तीन चार और ये पांच, ठीक है। तो पांच, देखिए क्या है इसमें, हर एक लाइन जो है दो ट्रायंगल फॉर्म कर रही है। मैं आपको एक बार बना के दिखा देता हूं वो दोनों ट्रायंगल कौन से बन रहे हैं। देखिए जैसे एक लाइन ये ले लेता हूं, इस लाइन पे कौन कौन से दो ट्रायंगल बन रहे हैं, एक देखिए यहां पे बन रहा है, ठीक है, एक ट्रायंगल, दूसरा कौन सा बन रहा है ये यहाँ पे। तो इस तरह से कितनी टोटल लाइनें हैं, पांच लाइनें हैं। तो एक लाइन अगर दो ट्रायंगल फॉर्म करेगी तो पांच लाइन कितने ट्रायंगल फॉर्म करेंगे, दस ट्रायंगल, ठीक है। तो पांच और पांच कर दीजिए, टोटल ट्रायंगल्स यहाँ पे कितने बन जाएंगे, दस। तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप लोग एक बार वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, बहुत प्यारा सा कंसेप्ट है, मैंने इसको समझा दिया है, ठीक है। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। Thank you so much, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वर्ग और आयत के काउंटिंग पे बात करेंगे, या फिर उसके बाद और कोई टॉपिक ले लेंगे, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।